संस्कृत भाशा शिक्षन में आपका हादिक स्वागत है पूर्ब भाग में हमने अस धातू के भूत काल रूपों का अभ्यास किया है इस भाग में उसका और थोड़ा अभ्यास करके फिर आगे बढ़ेंगे नमो नमः संस्कृत भाशा शिक्षने भवताम सर्वेशाम स्वागतम इदानीम वयं पूर्वतन पाठस्य पुनस्मारणं कुर्मह आसीत एकवचनम आसन बहुचनम अहम एकवचने वदामी ग्रुहिनी मंदिरे आसीत ग्रुहिन्याह मंदिरे आसन बालिका क्रीडांगने आसीत महिला ग्रुहे आसीत महिलाह ग्रुहे आसन फलम व्रुक्षे आसीत फलानी व्रुक्षे आसन मीनह नद्याम आसीत मीनह नद्याम आसन कर्मकरी मार्गे आसीत कर्मकरीयह मार्गे आसन कर्मकरीयह मार्गे आसन उतमम एव मेव आसम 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 एकवचनम आसम बहुवचनम उनहां एकवचने आहम वदामी बहुवचने परिवर्थनम कुर्वंतु आहम गुरुहे आसम आहम नगरे आसम आहम मंदिरे आसम आहम चित्रमंदिरे आसम वयम चित्रमंदिरे आस्मा आहम मार्गे आस्म वयम मार्गे आस्मा आहम क्रीडांगने आस्म वयम क्रीडांगने आस्मा आहम शालायाम आस्म वयम शालायाम आस्मा आहम नगर्याम आस्म सुधाखंडः अहन सुधाखंडेन लिखामी दन्त कूर्चः दन्त कूर्चेन दन्त धावनं कुर्मः दन्डः दन्डेन अहन न ताड़यामी चशकह जलंपिबतु चशकेन जलंपिबती शरकराम खादतु चमसेन शरकराम खादती हस्तह हस्तेन स्पर्शं करोमी चशकह चशकेन चमसह चमसेन हस्तह हस्तेन सुधा खंडः दन्डः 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 दन्त कूर्चह दन्त कूर्चेन अब आप समझ ही गए होंगे कि यहां तृत्या विभक्ति का प्रयोग किया गया है जैसे हस्तेन पर्शं करोमी चमसेन शरकराम खादती इन वाक्यों में हस्तह, मुखम, आदी, साधन है इसलिए उनकी तृत्या विभक्ती है काम करने में जो साधन बनता है उसके तृत्या विभक्ती होती है हस्त, चमस, सुधाखंड, डंड, आदी अकारांत पुलिंग शब्द है इनके तृत्या विभक्ती में हस्तेन, चमसेन, सुधाखंडेन, डंडेन ऐसे रूप बनते हैं कंकतम अहं, कंकतेन, केशप्रसादनं करोमी करवस्त्रं करवस्त्रेन, मार्जनं करोमी कंदुकं बालाह, कंदुकेन, क्रीडंती उपनेत्रम, उपनेत्रम उपनेत्रेना, पश्यामी कंदुकं, कंदुकेना पुस्तकं, पुस्तकेना उपनेत्रम, उपनेत्रेना ये सब अकारांत नपुन्सकलिंग शब्द है इनके कृत्या विभक्ती में कंकतेन, पुस्तकेन, मस्तकेन ऐसे रूप होंगे चुरिक, आहम चुरिकया भलं कर्तयामी मापिका, वयम मापिकया मापनं कुर्महा कुंचिका, तालह आहम, कुंचिकया तालं उद्घाटयामी माला मालया, अलंकारम कुर्महा कुंचिका, कुंचिकया माला, मालया मापिका, मापिकया पत्रिका, पत्रिकया ये सब आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है इनके त्रितिया विभक्ती में मापिकया, संचिकया, मालया ऐसे रूप होंगे कर्तरी, अहम, कर्तरिया कर्तयामी अंकनी, अंकन्या चित्रम लिखामह दर्वी, दर्व्या परिवेशनम करोती लेखनी, लेखन्या लिखामह मार्जनी, मार्जन्या मार्जयामह द्रोणी, द्रोण्या जलम नयामह कर्तरी, कर्तरिया अंकनी, अंकन्या लेखनी, लेखन्या घटी, घट्या मार्जनी, मार्जन्या दर्वी, दर्व्या द्रोणी, द्रोण्या ये सब इ का रांत स्त्रीलिंग शब्द है इनके त्रितिया विभाक्ती में लेखन्या, अंकन्या, द्रोण्या ऐसे रूप होंगे अहं पत्रम दर्शयामि क्रिष्टनहा, क्रिष्टनेना, रामहा, रामेना, गोविंदहा, गोविंदेना, भवंतहा, दुरुष्ट्वा, क्वदंतु क्रिष्टनहा, कृष्टनेना, लेकाः, लेकाः देना, चछचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच ठलम ठलेना, मस्कतम मस्तकेना, रमा रमया, रादा, रादया, सीता, सीतया, मापिका, मापिकया, संचिक, संचिक, मालया, चुरिका, चुरिका, चुरिकया, पालथी पालथ Ricky रमा, रमया रादा, राधया सीटा, सीटया माविका, माविकाया पत्रिका, पत्रिकाया पेडिका, पेडिकाया संचिका, संचिकाया माला, मालया भदिनी भदिन्या, द्रोणी द्रोण्या, अंकनी अंकन्या, लेधनी लेखन्या, घटी घट्या, कूपी कूप्या इदानीम वयम एतेशाम शब्दानाम उपयोगम कृत्वा वाक्यम रचयामह भवान वदतो शह लेखन्या, लिखती अहम, चमसेना, शरकरां खादागी शह, दंतपूर्चेना, दंदभावनां करोती शह, कन्युचेना, ख्रीड़ती अहम, दंडेना, ना थाड़याम उताम सीता, उपनेत्रेना, पश्यती अहम, हस्तेना, कार्यम करोमी उताम शिक्सिका, मार्चन्या, मार्जयती अहम, चशकेन, जलं, पिबामी अच्च कह, मालया, देवं, अलंकरोती वयं, सुधाकंडेना, लिखामह समीचे एश्या, लेकन्या, पत्रम, निकती जनाह, घट्य, समाय, जाननती उताम अहम, लोखयानेन, नगरम, दच्चामि बालिका, द्विचक्रिकया, विद्यालयम, दच्चती जनाह, त्रिचक्रिकया, संचारं, कुर्वंती सचिवाह, विवानेन, विदेशं, गच्चंती बालकह, नौकया, गच्चती लोखयानम, लोखयानेन, द्विचक्रिका, द्विचक्रिकया विमानम, नौकया, इदानीम, भवनतह, कथं, गच्चंती वदतो, अहम, लोखयानेन, गच्चामि उत्ताम, भवती वदतो अहम, लोखयानेन, विद्यालयम, गच्चामि समिची भवन किम करोती अहम, त्रिचक्रिकया, गच्चामि अभ आप समझ गय होंगे कि जब हम किसी वाहन से प्रयान करेंगे तो उसे बताने के लिए फृतिया वभाक्ती का प्रयोग करेंगे इदानीम वयम अन्यमेकम अभ्यासम कुर्महा कूर्चह कूर्चेन आहम चित्रानी लिखामे कूर्चह कूर्चेन वदन्ति वैदनीम कूर्चह कूर्चेन आहम चित्रानी लिखामी कुँचिका कुँचिकया आहम तालं उत्वाटयामी उत्टंकन यंत्रम उत्टंकन यंत्रेन आहम उत्टंकनम करोमी कर्टरी कर्टरिया आहम कागतं करत्तयामी विमानम विमानेन आहम संचारं करोमी स्यूतह स्यूतेन आहम वस्तुमी आनयामी लेखनी लेखन्या आहम अक्षरानी लिखामी द्विचक्रिका आहम प्रिध्यालयं घच्चामी लोकयानम लोकयानेन आहम प्रयानं करोमी दंडह दंडेन आहम शुनकं ताडयामी तुला तुलया आहम वस्तुमी तोलयामी दूरवाणी दूरवाण्या अहम तंडशनं करोमी अहम श pronoun द्वयम वदामी भवंतह वाक्यम रचेन्तु व्याधह बानाह भवान्वदतो व्याधह बानेन व्याख्रम मालयते शिक्षकह सुधाखंडह शिक्ष कहा सुधा खंडेन लिखती लोहकारह मुद्गरह अर्च कहा माला अर्च कहा मालया देवं अलंकरोती सुरेश कुचिका जनाह वाहनम जनाह वाहनेन संचरंती सुचिकह कर्थरी सुचिकह कर्थर्या कागदं कर्थयती माता वेलन्या रोटिकाम करोती सैनिकह गदा सैनिकह गदया शत्रुम् मारयती पिता स्यूतह वस्तूनी आनयती अब आप एक द्रिश्य देखेंगे जिसके संभाशन में तृद्या विभक्ती के रूपों का ज्यादा प्रयोग किया गया है प्रलक्ष्मी प्रलक्ष्मी व अ अ हु इंडरक्षी आज़्या हुआ उप उपाुआ ॥ विफ सर्वं कुसलं क्या सर्वं कुसलं किम करोती भवती अहम पाकच नहीं जो sonra अध्य माद्थावा आघच नहीं आताहा इशेश हा भवती भवती के म करोती अहम, आलुकेला एवेजञन में, ऑश्मांडे offer करो में बभु मरीची का हसनती कलौ? भरीचि क्या किम करोति नेषा महा मरीची का येशा कदूनास्ती, येत्या भर्यम करो में भवती रोती काम ना करोती बहा? रोती के चाहा दालामा भी करो मी किम अपी मदरब करो में पायसम करो में पायसम वा गृतेन पायसस्य रुचिही अधिखा बवती इदानीम वदतो अहम किम सहायम करो में सहायम किम अपी मासुभो हो मया सहा संभाशनम करो तो पर्यापतो तरही बवती एव सर्वं करो तो अहम सर्वेशाम रुचिम पश्याम इदानीम वयम एकम सुभाशितम शुणुमाह अकृत्वा परसंतापम अगत्वा खलनम्रताप अकृत्वा परसंतापम अगत्वा खलनम्रताप अनुत्स्रज्यसताम वर्त्म यत्ष्वल्पम अपितद्बहू यत्ष्वल्पम अपितद्बहू अकृत्वा परसंतापम अगत्वा खलनम्रताप अनुस्रज्यसताम वर्त्म यत्ष्वल्पम अपितद्बहू यत्ष्वल्पम अपितद्बहू यत्स्वल्पमापे तद्बहु। इदानिम यत्सुभाशितम शुतवन्तह तस्य सुभाशितस्य अर्थः एवमस्ति जीवने सज्जनेही कथम व्यवहर्थव्यम इती यतस्मिन सुभाशिते उक्तमस्ति यदि लेतत सर्वमपी अकृत्वा जीवने अत्यधिकं संपादे यति चेदपी तस्य मूल्यमेवन भवती इस सुभाशित का अर्थ यह है कि दूसरों को कष्ट दिये बिना, दुष्टों के आगे अपने आपको जुकाए बिना और महापुरुषों के बताये गए मार्ग का परित्या किये बिना, यदि कम ही अर्जित हो तो वह भी बहुत है अहम इदानीम एकाम कथाम वदामी भवंतह सर्वे सावधानेन शुर्णवन्तु पूर्वं कलिंग देशं अशोक महाराजह पालयतिस्म एकदा सह मंत्रिना सह विहार आर्थं बहीर गतवानासीत तत्र मार्गे कंचित बौध्ध बिक्षुं सह दृष्टवान सह भिक्षोह समीपं गतवान भक्त्या तस्य पादार विंदयोहो शिरह स्थापैत्वा नमस्कारं कृतवान भिक्षिहु आशिर्वादं कृतवान परंतु एतत्द सर्वम अपी तस्य मंत्री आश्चर्येन पश्यन आसीत एतद तस्मय न अरोचता सह महाराजं प्रुष्टवान भोहो महाराजा भवान एतस्य राज्यस्य चक्रवर्थियस्ति भवान किमर्तं तस्य पादार विंदयोहो शिरह स्थापितवान इति तदा महाराजह किमपिन उक्तवान मौनम हसितवान कानिचन दिनानी अतीतानी एकदा अशोकह मंत्रिनम उक्तवान भोहो मंत्रिन भवान इदानिमेव गत्वा एकस्य अजस्य एकस्य व्यागरस्य एकस्य मनुष्यस्य शिरहा आनयतु तदा मंत्री अरण्यम गतवान एकस्य व्यागरस्य शिरहा आनितवान मामसापणम गतवान तत्र एकस्य अजस्य शिरहा आनितवान तथा एव श्मशानम गतवां, तत्र एकह मनुष्यह मृतहा आसीत, तस्य शिरह अपी आनितवां, महाराजाय दत्तवां, महाराजह उक्तवां, भोहो, एतत सर्वम अपी भवान नीत्वा, विक्रिया आगच्छतु, मंत्री विपणीम गतवां, तत्र कष्चन मामसभक्षकह अजस्य शिरह कृतवां, अन्यह कष्चन अलंकार प्रियह व्याग्रस्य शिरह कृतवां, परंतु मनुष्यस्य शिरह कोपी न कृतवां, अनंतरम मंत्री निराशया महाराजस्य समीपं आगत्या निवेदितवां, महाराजह उक्तवां, भवत्वां एतत शिरह दानरूपेण ददातु इति, पुनहा मंत्री विपणीम गतवां, तत्र सर्वान उक्तवां, भोहो एतत शिरह दानरूपेण ददामी स्वीकुर्वन्तु स्वीकुर्वन्तु इति, परंतु कोपी न स्वीकुर्तवां, मंत्री आगत्य महाराजं सर्वं निवेदितवान महाराजह उक्तवान इदानिम ज्ञातवान खलू यावज जीवा महा तावदेव मनुष्य स्यरीरस्य महत्वं भवति जीवा भावे मनुष्य स्यरीरं वेर्थं भवति तदा शिरसह अपी महत्वं न भवति अतह जीवित काले येव वयम यदी सज्जनानाम श्रेष्ठानाम पादार विंदयो हो शिरह समस्थाप्या आशिर्वादं स्वीकुर्महा तरही जीवनं सार्थकं भवति येतत शुरुत्वा मंत्री समाहिता अभवत्थ। झाले जीवनं करते हो शिर्ष्टानाम विंदयो हो शिर सम्रीन श्रीवादं सार्थकं पायच गादार विंदयो हो शिर्ष्टानाम पादाओे विंदयो हो शिर्डानाम श्र稠 कालेकर। झाल झाल झाल